बहुत सारे स्विंग ट्रेडर क्या करेंगे, जो स्टॉक्स में इस मार्केट में प्रॉफिट दे रहा होगा, टारगेट दे रहा होगा, वो आपसे शेयर कर देंगे। जब पूरा Portfolio डाउन होगा वो आपको नहीं बताएंगे। जब पूरा म्यूचुअल फंड हाउस डाउन है, बड़े-बड़े इन्वेस्टर का Portfolio डाउन है, आप ऐसा क्या कर रहे हो जिसमें आपका प्रॉफिट ही हो रहा है, ये इस मार्केट में आपका Portfolio डाउन नहीं हो रहा है। ऑनेस्टली गाइस, इस मार्केट में सबका Portfolio डाउन है, इवन मेरा भी Portfolio डाउन है। लेकिन इस मार्केट में हम लोग कौन सा स्टॉक्स को एग्जिट करना चाहिए, कौन सा स्टॉक्स पे अभी बाय करना चाहिए, एवरेजिंग करना चाहिए, रीज़न क्या है डाउन होने का, हम लोग क्या कर सकते हैं, नेक्स्ट कब हम लोग को बाइंग स्टार्ट करना चाहिए, ये सब वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। स्विंग ट्रेडर पूरा साल पैसा बनाता है, लेकिन जब एक दो महीने ऐसा मार्केट डाउन होते हैं वो पैनिक हो जाता है और स्विंग ट्रेडिंग बंद कर देता है या अपना लॉस को बुक करके निकल जाता है। देखो, इस मार्केट में ना आपको सस्टेन करना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये मार्केट रिवर्सल जरूर होगा। याद रखना, जब भी मार्केट क्रैश होता है ज़्यादातर एक दो महीना या तीन महीने तक कंटिन्यू रहता है, ठीक है। उसके बाद मार्केट रैली ही होगा। बारह महीने में नौ महीना आठ महीना मार्केट रैली होगा या साइडवेज होगा। साइडवेज में आपको टेंशन नहीं है, आपका स्टॉक्स आपको टारगेट देंगे। लेकिन जो एक दो महीना नेगेटिव होता है वो सारे स्टॉक्स भी नेगेटिव जाते हैं, इसमें पैनिक नहीं होना है। लेकिन कौन सा स्टॉक्स में आपको एग्जिट कर देना चाहिए, कौन सा स्टॉक्स में आपको बाय करना चाहिए, पहले समझते हैं रीज़न क्या है। देखो, एग्जैक्ट रीज़न किसी को नहीं पता, लेकिन जो बताया जा रहा है, जो इन्फॉर्मेशन मिल रहा है सब जगह से, एफ I I continuously sell करते आ रहे हैं। प्लस ये अक्टूबर सितंबर महीने में बहुत बड़े-बड़े कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट आता है, जहाँ पे थोड़ा बहुत अगर ख़राब होता है तो ये डाउन दिखाता है, ठीक है। अगर आप प्रीवियस डेटा भी देखोगे, प्रीवियस ईयर का भी डेटा देखोगे, यहाँ पे देखो अक्टूबर महीने में कहीं ना कहीं मार्केट थोड़ा डाउन होता है, फिर अगेन नवंबर महीने से वो अगेन बैक करता है, ठीक है। हर, हर साल ऐसा होता है, ठीक है। नवंबर अक्टूबर में ऐसा देखो डाउन होगा, अगेन फिर मार्केट ऐसा रैली होता है। और ये जो डाउन होते हैं ज़्यादातर एक दो महीने ही डाउन होते हैं, कभी कभी तीन महीना हो गया, लेकिन उसके बाद मार्केट छः सात महीने कंटिन्यू रैली रहेगा, नहीं तो साइडवेज रहेगा। वहाँ पर आपको कोई टेंशन नहीं है, आपका स्टॉक्स टारगेट देंगे, बड़े बड़े मोमेंटम मिलेंगे, ठीक है। लेकिन हम लोग को इस जगह पे क्या करना है, पहले मैं अपने बारे में बताया हूँ। मैंने क्या किया, जब स्मॉल कैप स्टॉक्स मेरे स्टॉपलॉस हिट हुए, मैंने उसको एग्जिट कर दिया। जितने भी स्मॉल कैप स्टॉक्स थे उसको मैंने एग्जिट कर दिया, ठीक है। उसके बाद जितने mid cap stocks and large cap stocks थे, जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है, फंडामेंटल कहाँ चेक करोगे आपको पता है, स्क्रीनर पे जाओगे, आप कोई भी स्टॉक्स को सर्च करोगे, पूरा फंडामेंटल यहाँ भरा हुआ है, आप जाके चेक कर सकते हो, ठीक है। तो जितने भी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी थे उसको मैंने होल्ड कर दिया, ठीक है। अब इसके लिए मैं बन गया इन्वेस्टर, ओके, मैं बन गया यहाँ पे इन्वेस्टर। ये दो महीने के लिए मैं बन गया अब इन्वेस्टर। अब लॉस तो हो रहा है, फिर अगेन बाउंस बैक करेगा तो मेरा लॉस ओनली रिकवर होगा। उस जगह पे मैं क्या करूँगा, जब मैं देखूंगा थोड़ा सा निफ्टी करेक्शन देना स्टार्ट होगा, तो जब निफ्टी करेक्शन देना स्टार्ट करेगा मैं क्या करूंगा, ये जो स्टॉक्स मैंने होल्ड किया हुआ है इसका ढूंढूंगा मैं सपोर्ट। जो सपोर्ट मिलेगा यहाँ पे मैं करूँगा एवरेजिंग, थोड़ा सा और क्वांटिटी ऐड करूँगा। देखो ये अच्छा स्टॉक्स है तो कंटिन्यू जब मार्केट रैली आएंगे तो ये ऊपर जाएंगे ही जाएंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे थोड़ा क्वांटिटी ऐड कर दूंगा। जब अगेन मार्केट बाउंस बैक करेगा तो मैं अगेन प्रॉफिट में आ जाऊँगा, ठीक है। तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अभी अगर आपको कोई स्टॉक्स बाय करना है, मैं आपको सजेस्ट करूँगा गाइस, अभी चुपचाप बैठ के मार्केट को देख। जो मेरे को लग रहा है निफ्टी में यहाँ पे ट्वेंटी फोर थाउजेंड लेवल एक सपोर्ट जोन की तरह बिहेव कर रहा है, ठीक है। ट्वेंटी फोर थाउजेंड लेवल देखोगे मार्केट हो सकता है कि यहाँ से आके करेक्शन दे, लेकिन हम लोग को अभी ट्रेड वगैरह नहीं करना, आने दो इस जगह पे। जब मार्केट करेक्शन देगा, करेक्शन देगा, जब घूमेगा तब आप लोग को अच्छा अच्छा स्टॉक्स पिक करना है, only mid cap and large cap stocks. क्यों? क्योंकि अभी नहीं पता है, हो सकता है कि मार्केट ऊपर जाकर डाउन हो जाए। हम लोग mid cap large cap stocks में अगर सपोर्ट बना या रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट हो रहा है तो वहाँ पे आप लोग अपना ट्रेड प्लान कर सकते हो, ठीक है। आप बोलोगे मेरे को पता कैसे चलेगा large cap and mid cap stocks है, जो मैंने स्कैनर आपको प्रोवाइड किया था, ठीक है। स्कैनर पे जब आओगे आप लोग, यहाँ पे जब पूरा नीचे आ जाओगे, कोई भी बार्स पे क्लिक करोगे, ठीक है, यहाँ पे जब बार्स होंगे किसी पे भी क्लिक करोगे, आप देख रहे हैं यहाँ पे पूरा लिखा हुआ है mid cap large cap small cap सब लिखे हुए हैं, ठीक है। आप लोग को पहले क्या करना है, ये जो ट्वेंटी थाउजेंड नहीं है market cap less than twenty thousand, ये मैंने नॉर्मल महीने के लिए रखा था। तो इस मार्केट में आप क्या करोगे, इसको डिसेबल कर देना। Market cap less than twenty thousand मतलब लार्ज कैप स्टॉक क्या होता है, ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ के अबव जो मार्केट कैप है वो सब आते हैं, ठीक है। तो हम लोग इसको हाइड कर देंगे, डिसेबल कर देंगे। अब रन स्कैन कर देते हैं तो हमारे पास लार्ज कैप स्टॉक्स भी आ जाएंगे। अगर मैं इसको क्लिक करूँगा देखोगे लार्ज कैप मिड कैप सब कुछ आ गए। तो हम लोग को अभी स्मॉल कैप इग्नोर करके लार्ज कैप मिड कैप पे देखना है। क्या इसको देख के बाय कर लेंगे? नहीं गाइस, मैं स्विंग ट्रेडिंग का पूरा स्ट्रैटेजी वीडियो अपलोड किया हूँ, इसमें से कौन सा बाय करोगे, कब करोगे, ये आपको मैंने ऑलरेडी बताया, जाके चेक कर सकते हो, ठीक है। तो गाइस पैनिक होने का बिल्कुल जरूरत नहीं है। बहुत सारे यूट्यूबर आपको क्रैश क्रैश बोल के दिमाग खराब करेंगे। आप लोग देखना इंडियन मार्केट में हमेशा दो तीन महीने करेक्शन होता है, उसके बाद मार्केट रैली होता है। इवन कोविड पे भी देखोगे, कोविड का दिखाता हूँ आप लोग को, यहाँ पे देखो कोविड में मार्केट टोटल डाउन हुआ है तीस दिन, ओनली एक महीना ट्वेंटी नाइन डेज देखो लिखा आ रहा है यहाँ पे, ट्वेंटी नाइन डेज ही ओनली डाउन हुआ, उसके बाद मार्केट देख रहे हो ना कैसे रैली है। इंडियन मार्केट ऐसा ही है गाइस, दो तीन महीना नेगेटिव होंगे उसके बाद मार्केट रैली होता है ज़्यादातर दिन, ठीक है। तो पैनिक बिल्कुल भी नहीं होना है। स्टॉक्स पे सेल चल रहा है, दिवाली ऑफर चल रहा है गाइस, सब डिस्काउंट में अच्छे अच्छे स्टॉक्स डिस्काउंट मिल रहे हैं, आराम से आपको बाय करना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। बाय का प्लानिंग बनाओ, जब सपोर्ट दिखे या थोड़ा करेक्शन दो, बाय का प्लान करो। तो यहीं पे वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।